हेलो यूट्यूब फैमिली, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स तो आज मैं बना रही हूँ लौकी के कोफ्ते। तो मैं किस तरह से बनाती हूँ फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और प्लीज़ मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने लौकी ले ली थी, इसको छील कर धो लिया था अच्छे से। अब मैं इसको दो पीस में काट लूँगी। अब मैं इसको कस लेती हूँ। मैं बारीक वाले में ही कस रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हमें इस तरह से सारी मैं लौकी को कस लेती हूँ। ये देखिए मैंने कस ली है। अब मैं इसका पानी निचोड़ लूँगी अच्छे से। इसमें पानी नहीं रहना चाहिए फ्रेंड्स। अगर मैं इसमें ऐसे ही बेसन डाल दूँगी तो आपकी हमारे कोफ्ते अच्छे नहीं बनेंगे। तो मैं इसको सारा इस तरह से निचोड़ लूँगी इसका पानी। ये देखिए मैंने निकाल लिया। अब मैं डालूँगी इसमें प्याज, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक कुटा हुआ, हरा धनिया, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और चाट मसाला एक चम्मच, नमक डाल दूँगी स्वाद अनुसार। अब डालूँगी मैं इसमें चार पाँच चम्मच भरकर बेसन और इसको कर लूँगी अच्छे से मिक्स। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसमें एक चम्मच डाल दूँगी अमचूर पाउडर पाउडर। इससे बहुत अच्छा खट्टापन आएगा आपके कोफ्तों में। ये देखिए हमारा अच्छे से तैयार हो चुका है कोफ्त। अब बनाती हूँ मैं इसके कोफ्ते। उससे पहले मैं लगा लेती हूँ हाथ में तेल, इससे चिपकेंगे नहीं। ये देखिए फ्रेंड्स, आपको जिस शेप में बनाने हैं उसमें बनाइएगा। गोल बनाने हैं गोल बनाइए, इस तरह से बनाने हो ऐसे बनाइए। मैं इस तरह से ही बना रही हूँ। तो मैं इसके सारे कोफ्ते बना लूँगी। ये मैंने बना लिए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब करते हैं इनको फ्राई। इससे पहले कर दीजिए मेरी वीडियो को लाइक। तो देखिए तेल हमारा हो चुका है गरम। अब मैं इसमें डाल दूंगी कोफ्ते। एक बात का ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, तेल ज़्यादा गरम मत रखिएगा, गैस की फ्लेम स्लो ही कर दीजिएगा, क्योंकि वरना क्या है आपके कोफ्ते ऊपर से पक जाएंगे, नीचे से रह जाएंगे कच्चे। थोड़ा टाइम लगेगा फ्रेंड्स, पर धीमी आंच पर ही पकाइएगा। ये देखिए मैंने इसमें प्याज, लहसुन, अदरक और टमाटर, हरी मिर्च का पेस्ट बना लिया था। मैं इसमें डाल दूँगी लाल मिर्च, हल्दी, धनिया। आप अपने हिसाब से डाल दीजिए जितना आप खाते हैं, नमक स्वाद अनुसार फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे कोफ्ते धीमी आंच पे बहुत अच्छे से पक चुके हैं, बाहर से भी और अंदर से भी फ्रेंड्स। तो बस अब मैं क्या करूँगी, मैं इनको निकाल लूँगी एक टिश्यू पेपर पे, जो इनका एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं सारे कोफ्ते निकाल लूँगी।
कमेंट बॉक्स में फ्रेंड्स ज़रूर शेयर कीजिएगा मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है। देखिए मैं इसी कढ़ाई में तेल छोड़ दिया था। अब मैं इसमें डाल दूँगी ज़ीरा। अब डाल दूँगी मैं इसमें हींग और इसको भून लूँगी जब तक इसकी खुशबू आने लगेगी। अब ये जो मैंने मसाला बना के रखा था ये मैं अब इसी में ही डाल दूँगी और इसको अच्छे से भून लूँगी। ये देखिए मैं इसको अच्छे से भून लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है, तेल आ गया है ऊपर। अब क्या करना है इसमें, मैं दो तीन चम्मच इसमें भर के डाल दूँगी दही, इससे बहुत अच्छा खट्टापन आ जाएगा मसाले में। तो देखिए ये भी हमारा अच्छे से भुन चुका है। अब जाएगा इसमें पानी। फ्रेंड्स आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप उस हिसाब से पानी डालिए। मैंने इसमें दो गिलास पानी डाला था क्योंकि फ्रेंड्स कोफ्ते भी पानी सोखते हैं। कहीं आप थोड़ा पानी डाल दें और वो सारा कोफ्ते सोख ले तो आपकी सूखी सूखी हो जाएगी। तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, पानी उस हिसाब से ही डालिएगा। तो देखिए मेरे कोफ्तों में लग गया था हल्का सा खदका। पानी उबाल लीजिए जब इसमें कोफ्ते डाल दीजिए फ्रेंड्स। अब मैंने डाल दिया इसमें हरा धनिया, कसूरी मेथी और थोड़ा सा घी। आप चाहे तो ना भी डालें अगर आपको घी पसंद नहीं है फ्रेंड्स, लेकिन ज़्यादातर मैं हर सब्ज़ी में आखिर में डालती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स हमारी कोफ्ते की रेसिपी तैयार है। तो कैसी लगी आपको फ्रेंड्स मेरी वीडियो कोफ्ते की? तो मेरी वीडियो देखने के बहुत बहुत शुक्रिया। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए take care and bye bye.